Hello everyone, welcome to Target Entrance Exam YouTube channel. आज हम लोग अपना साइंस का सेशन रखेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है तो जाके जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके अलावा आप टेलीग्राम पर UP B.Ed entrance 2022 डाल के भी सर्च कर सकते हैं, आपको हमारे ग्रुप का लोगो मिल जाएगा। आपको टेलीग्राम पर टेन ए एम और इवनिंग सिक्स पी एम पे डेली क्विजेज होती हैं, जो कि आपकी प्रिपरेशन को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल बनाएंगी। इसके अलावा यूट्यूब पर टेन थर्टी और फाइव थर्टी को इवनिंग क्लासेस होती हैं, टेन थर्टी को मॉर्निंग और फाइव थर्टी इवनिंग आपकी यूट्यूब पर, अ, क्लासेस होती हैं, जो कि आपकी प्रिपरेशन को बहुत ज़्यादा हेल्पफुल बनाएंगी। तो चलिए हम लोग आज अपना साइंस का क्विज स्टार्ट करते हैं। साइंस में हमारा जो पहला क्वेश्चन आ रहा है वो है, ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति होती है ए अनुप्रस्थ, बी अनुदैर्ध्य, सी विद्युत चुंबकीय, डी अप्रगामी। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? ए अनुप्रस्थ, बी अनुदैर्ध्य, सी विद्युत चुंबकीय, डी अप्रगामी। तो इसका सही आंसर है बी अनुदैर्ध्य। अनुदैर्ध्य प्रकृति होती है। आप लोग अपने आंसर कमेंट्स में देते रहिए। सेकंड क्वेश्चन हमारा, निम्न में से कौन सा कथन ध्वनि तरंगों के लिए सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन ध्वनि तरंगों के लिए सत्य है? ए इनको ध्रुवित किया जा सकता है, बी ये निर्वात में चल सकती हैं, सी जीरो डिग्री सेल्सियस पर इनकी चाल तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकंड होती है, या डी उपयुक्त कथ-, सभी कथन सत्य हैं। इनमें से कौन सा कथन सत्य है? सत्य असत्य का ध्यान रखिएगा, क्योंकि यही क्वेश्चन, यही चीज़ें होती हैं जो आपकी रैंक को कभी-कभी नीचे भी ले जाती हैं। बस आप इन सब का ध्यान रखिए और आपकी प्रिपरेशन बहुत ज़्यादा अच्छी बन जाएगी। तो इसका सही आंसर दीजिए, इसमें से कौन सा कथन सत्य है? तो इसका सही आंसर है सी, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर इसकी चाल तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड होती है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, अवश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है। अवश्रव्य तरंगों की आवृत्ति कितनी होती है? ए ट्वेंटी हर्ट्ज से कम, बी ट्वेंटी हर्ट्ज से अधिक, सी ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से अधिक। ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज का मतलब ट्वेंटी किलो हर्ट्ज, तो ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज से अधिक, या डी ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच में। तो देखिए मैं आप, अच्छा चलिए इसका आंसर, सही आंसर जो होगा वो होगा ए ट्वेंटी हर्ट्ज से कम। देखिए आपको एक चीज़ बताती हूँ, जो, अ, ट्वेंटी हर्ट्ज हमारा हो जाता है, ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज, जिसे हम ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज भी कह सकते हैं। ये लिखा है ना ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज, इसे हम ट्वेंटी किलो हर्ट्ज ही कहते हैं। जो ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज के बीच में जितनी भी आवृत्ति होती है, जो आवृत्ति होती है उसे हम सुन सकते हैं। इससे ऊपर की जो भी आवृत्ति होगी ट्वेंटी हर्ट्ज से कम की जितनी आवृत्ति होगी वो होंगी हमारी अवश्रव्य तरंगें, और ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से जितनी ज़्यादा की आवृत्ति होंगी वो सारी की सारी हमारी होंगी पराश्रव्य तरंगें। मतलब आप समझो अवश्रव्य तरंगें इस बीच में जितनी भी आई, पहले तो इस साइड जितनी भी आई इससे कम में वो होंगी हमारी अवश्रव्य तरंगे। ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज के बीच जो आई वो हम सुन सकते हैं, और ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से जो भी ज़्यादा की तरंगे आई वो हमारी होंगी पराश्रव्य तरंगे। ठीक है, ये हमारी रेंज होती है। तो अवश्रव्य तरंगों की जितनी आवर्त कितनी आवृत्ति होगी, ट्वेंटी ट्वेंटी हर्ट्ज से कम। ठीक है, पराश्रव्य तरंगे वे ध्वनि तरंगे हैं जिनकी आवृत्ति, फोर्थ क्वेश्चन है हमारा, पराश्रव्य तरंगे वे ध्वनि तरंगे हैं जिनकी आवृत्ति ए ट्वेंटी हर्ट्ज और थाउजेंड हर्ट्ज के बीच है, बी थाउजेंड हर्ट्ज और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच है, सी ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से अधिक है या डी ट्वेंटी हर्ट्ज से कम है। इसका सही आंसर आप लोग देंगे, पराश्रव्य तरंगे की आवृत्ति कितनी होती है। तो मैंने अभी आपको बताया पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से ज़्यादा की होती है। ठीक है, ट्वेंटी हर्ट्ज से कम की होंगी अवश्रव्य, ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से ज़्यादा की होंगी पराश्रव्य, और जो इसके बीच की रेंज आएगी उसे हम सुन सकते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है हमारा, पराश्रव्य तरंगों द्वारा तरंगे मनुष्य द्वारा ए सुनी जा सकती हैं, बी नहीं सुनी जा सकती हैं, सी कभी-कभी सुनी जा सकती हैं, डी इनमें से कोई नहीं। अब पराश्रव्य तरंगे क्या हम सुन सकते हैं? आप लोग बताइए क्या हम सुन सकते हैं, क्योंकि अभी मैंने आपको रेंज बताई थी ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज के बीच, और ये पराश्रव्य तरंगे ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से ज़्यादा है, तो इसका मतलब हम उन्हें नहीं सुन सकते। तो इसका सही आंसर होगा नहीं सुनी जा सकती हैं, बी इसका सही आंसर होगा। आप लोग इसका आंसर कमेंट में देते रहिए। सिक्स क्वेश्चन है हमारा, पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया था? पराश्रव्य तरंगों को सबसे पहले किसने सीटी बजाकर उत्पन्न किया था? ए न्यूटन ने, बी गाल्टन ने, सी हर्ट्ज ने या डी फेराडे ने। तो इसका सही आंसर होगा बी गाल्टन ने। गाल्टन ने सबसे पहले पराश्रव्य तरंगों को सीटी बजाकर उत्पन्न किया था। ठीक है, सेवेंथ क्वेश्चन है हमारा, शिकार परभक्षियों या बाधाओं का पता लगाने के लिए चमगादड़ अथवा डॉल्फिन किस परिघटना का प्रयोग करते हैं? शिकार परभक्षियों या बाधाओं का पता लगाने के लिए चमगादड़ व डॉल्फिन किस परिघटना का प्रयोग करते हैं, मतलब उस परिघटना का नाम क्या है? ए ध्वनि का अपवर्तन, बी विस्पंदों का बनना, सी ध्वनि का प्रकीर्णन या डी प्रतिध्वनि का निर्धारण। जो चमगादड़ और डॉल्फिन होते हैं वो अपनी रास्ते की बाधाओं का पता लगाने के लिए किस परिघटना का प्रयोग करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा हमारा डी प्रतिध्वनि का निर्धारण। एट्थ क्वेश्चन है हमारा, कीड़ों तथा हानि पहुंचाने वाले तत्वों को घर से दूर भगाने के प्रयोग में प्रयोग किया जाता है। कीड़ों तथा हानि पहुंचाने वाले तत्वों को घरों से दूर भगाने के लिए प्रयोग किया जाता है, प्रयोग में लाया जाता है। ए अल्ट्रासोनिक तरंग, बी रेडियो तरंग, सी इंफ्रा इंफ्रारेड तरंग या डी सबसोनिक तरंग। तो आई थिंक इसका आंसर आप लोगों को पता होगा क्योंकि ये तो बहुत ही चलता है। तो इसका सही आंसर है हमारा ए अल्ट्रासोनिक तरंग है, क्योंकि हम वो नहीं सुन सकते, हम नहीं सुन सकते लेकिन वो सुन सकते हैं।
नाइन्थ क्वेश्चन है हमारा, ध्वनि का तारत्व या पिच किस पर निर्भर करती है? ध्वनि का तारत्व या पिच किस पर निर्भर करती है? ए आवृत्ति, बी तीव्रता, सी आयाम या डी वेग। ध्वनि की तारत्व यानी पिच किस पर निर्भर करती है? ए आवृत्ति, बी तीव्रता, सी आयाम या डी वेग। तो इसका सही आंसर है हमारा ए आवृत्ति। ध्वनि की पिच जो होती है वो आवृत्ति पर निर्भर करती है। टेंथ क्वेश्चन का आंसर देंगे आप लोग। आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में देते रहिए। टेंथ क्वेश्चन है हमारा, विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? विमानों के आंतरिक भागों की सफाई में किसका उपयोग किया जाता है? ए पराश्रव्य तरंग, बी ऑक्सैलिक अम्ल, सी अवश्रव्य तरंग या डी कार्बन डाइऑक्साइड। सही आंसर देंगे आप लोग। तो इसका सही आंसर है ए पराश्रव्य तरंग। विमानों की आंतरिक भागों की सफाई के लिए पराश्रव्य तरंगों का उपयोग किया जाता है। इलेवेंथ क्वेश्चन आया हमारा अगला। इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर दीजिए। आप लोग अपने आंसर कमेंट बॉक्स में देते रहिए। इलेवेंथ क्वेश्चन है, किसी औसत वयस्क व्यक्ति के लिए ध्वनि की श्रव्य सीमा कितनी होती है? इसका मतलब एक औसत वयस्क जो व्यक्ति होता है वो कितनी सीमा तक हमारी सुन सकता है। तो इसका आंसर अभी मैंने आपको बताया था, इसका सही आंसर आप लोग देंगे कमेंट में। तो इसके ऑप्शंस हैं ए टू हर्ट्ज से टू हर्ट्ज से टू थाउजेंड हर्ट्ज के बीच, बी ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच, सी ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच या डी टू हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच। हम जो औसत व्यक्ति होता है उसकी श्रव्य सीमा कितनी होती है? तो इसका सही आंसर है सी ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज के बीच। इसे हम लिख सकते हैं ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज के बीच, ठीक है। और इससे ऊपर की आपको पता ही है ट्वेंटी हर्ट्ज से जितने भी काम होंगे वो अवश्रव्य तरंगे, और ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज या ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से जितनी ज़्यादा की तरंगे होंगे वो सब हमारी पराश्रव्य तरंगे। और हम सिर्फ कितना सुन सकते हैं? ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी किलो हर्ट्ज से ट्वेंटी हर्ट्ज से ट्वेंटी थाउजेंड हर्ट्ज, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन का आंसर देंगे आप लोग। ध्वनि की आवृत्ति न्यू, तरंग दैर्ध्य लैम्डा और चाल वी के बीच में क्या संबंध है? देखिए सीधे सीधे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, डायरेक्ट फॉर्मूला पूछ लेंगे आपसे या कोई जैसे मात्रक पूछ लेंगे, तो ये तो डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं, इन सब का आंसर आपको पता होंगे तो इसमें तो बिल्कुल सही मार्क्स आपके आ जाएंगे। इसमें तो नेगेटिव मार्किंग का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता अगर आपके आपको सही से आंसर पता है। तो ध्वनि की आवृत्ति, तरंग दैर्ध्य लैम्डा व चाल वी के बीच में क्या संबंध है? A V is equals to lambda nu, B V is equals to lambda v nu square, C V is equals to lambda upon nu या D V is equals to nu upon lambda. तो इसका सही आंसर आप लोग देंगे। इसका सही आंसर है A V is equals to lambda nu, ठीक है। थर्टीन क्वेश्चन पे आते हैं। थर्टीन क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा कमेंट में। थर्टीन क्वेश्चन है, चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता है। चंद्रमा पर धरातल से दूर विस्फोट सुनाई नहीं पड़ता, इसका रीज़न बताइए। ए वायुमंडल की अनुपस्थिति के कारण, बी चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण कम होने के कारण, सी ध्वनि तरंगों की तीव्रता कम होने के कारण या डी उपयुक्त में से कोई नहीं।
इसका सही आंसर आप लोग देंगे कमेंट में। हाँ, इसका सही आंसर है ए, वायुमंडल की अनु-, अनुपस्थिति के कारण जो धरातल से दूर विस्फोट होता है वो चंद्रमा पर सुनाई नहीं देता। फोर्टीन क्वेश्चन है हमारा, चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकती है। चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकती है क्योंकि, उसका रीज़न पूछा है। ए, अंधेरे में उसे साफ दिखाई देता है। बी, उसकी आँख का प्यूपिल बहुत बड़ा होता है। सी, वे अति तीव्र ध्वनि तरंगे पैदा करती हैं जो उन पर उसका नियंत्रण करती हैं। डी, कोई भी चिड़िया ऐसा कर सकती है। चमगादड़ अंधेरे में उड़ सकती है क्योंकि, इसका रीज़न बताइए। ए, बी, सी या डी, इसका सही रीज़न बताइए। आप लोग अपना कमेंट में आंसर अपना कमेंट में दे सकते हैं। तो इसका सही आंसर जो है वो सी है, वे अति तीव्र ध्वनि तरंगे पैदा करती हैं जो उसका नियंत्रण करती है। अभी हमने पहले एक क्वेश्चन पढ़ा था, उस परिघटना को क्या कहते हैं? हाँ, उस परिघटना को कहते हैं प्रतिध्वनि का निर्धारण। ठीक है, फिफ्टीन क्वेश्चन पे आते हैं। फिफ्टीन क्वेश्चन में हमें एक कथन दिया है और एक उसका कारण दिया है। कथन है हमारा, ए जिसे नाम दिया है, कथन है हमारा चमगादड़ रात्रि में किसी वस्तु से बिना टकराए हुए ही उड़ता है। इसका कारण हमें दिया हुआ है चमगादड़ों से इंफ्रासोनिक तरंगें निकलती हैं। तो हमारा ए ऑप्शन है ए एवं आर दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है। बी, ए एवं आर दोनों सही है परंतु आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। बी, ए सही है परंतु आर गलत है, या डी, ए गलत है परंतु आर सही है। मतलब आपको बताना है कि ये कथन है, ये कारण है। अब आपको बताना है क्या कथन और कारण दोनों सही हैं, या कथन सही है या कारण सही है, ये क्या सही है इनमें से। कथन है हमारा चमगादड़ रात्रि में किसी वस्तु से टकराए बिना ही उड़ते हैं। तो इसका ये तो कथन तो बिल्कुल सही है, आपको पता है भाई चमगादड़ ऐसे ही करते हैं। लेकिन कारण क्या दे रखा है? कारण दे रखा है चमगादड़ों से इंफ्रासोनिक तरंगें निकलती हैं, और ये कारण बिल्कुल गलत है क्योंकि चमगादड़ों से इंफ्रासोनिक तरंगें नहीं निकलती हैं, चमगादड़ों से पराध्वनि तरंगें निकलती हैं। तो इस ये है कथन ए सही है परंतु आर गलत है। ठीक है, ए सही है परंतु आर गलत है। चमगादड़ों से पराध्वनि तरंगें निकलती हैं और इंफ्रासोनिक तरंगें हमारी अवश्रव्य तरंगें हो जाती हैं। ठीक है, सिक्सटीन क्वेश्चन, वायु में ध्वनि की चाल 332 मीटर पर सेकंड होती है, यदि दाब बढ़ाकर दोगुना कर दिया जाए तो ध्वनि की चाल क्या होगी? वायु में हमारी ध्वनि की चाल दे रखी है, वो दे रखी है 332 मीटर पर सेकंड। अगर हम उसका दाब बढ़ा दें, दोगुना कर दें, तो ध्वनि की चाल क्या होगी? डबल हो जाएगी, आधी हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्या होगी या वैसी रहेगी? ए दो सौ चौंसठ मीटर पर सेकेंड, बी तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकेंड, सी एक सौ छियासठ मीटर पर सेकेंड या डी हंड्रेड मीटर पर सेकेंड। ध्वनि की चाल अगर हम इतनी रखते हैं 332 मीटर पर सेकंड, दाब अगर हम दोगुना कर देंगे तो ध्वनि की चाल क्या होगी? तो इसका सही आंसर है बी 332 मीटर पर सेकंड, क्योंकि वो बिल्कुल भी चेंज नहीं होगी ध्वनि की चाल पर। वायु में ध्वनि की चाल पर दाब का किसी भी तरीके से कोई इफेक्ट नहीं पड़ रहा।
सेवनटीन क्वेश्चन का आंसर देंगे आप लोग। सेवनटीन क्वेश्चन है, निम्न द्रव्यों में से ध्वनि सबसे तेज यात्रा करती है। ए स्टील में, बी वायु में, सी निर्वात में या डी जल में। निम्न द्रव्यों में से ध्वनि सबसे तेज यात्रा किसमें करती है? ए स्टील में, बी वायु में, सी निर्वात में या डी जल में। इसका आंसर देंगे आप लोग कमेंट में। इसका सही आंसर है ए स्टील में, क्योंकि जो ध्वनि की जो चाल होती है वो सबसे तेज तेज होती है ठोस में, फिर होती है द्रव्य द्रव में, फिर होती है गैस में। ठोस, द्रव और गैस, इसमें से ठोस कौन सा है? स्टील। तो सबसे तेज चाल जो होगी वो होगी ध्वनि की सबसे तेज जो होगी यात्रा जो होगी वो होगी स्टील में। एटीन क्वेश्चन की बात करते हैं। एटीन क्वेश्चन है, बादलों की बिजली की चमक के काफ़ी समय बाद बादलों की गर्जन सुनाई देती है, इसका कारण है। बादलों की बिजली की चमक के काफ़ी समय बाद बादलों की गर्जन सुनाई देती है, इसका कारण है। ए बादल ध्वनि तरंगों को रोक देते हैं, बी गर्जन बाद में उत्पन्न होती है, सी प्रकाश निर्वात में चल सकता है परंतु ध्वनि नहीं, या डी प्रकाश की चाल ध्वनि की चाल से बहुत अधिक होती है। इसका सही आंसर दीजिए ए, बी, सी या डी। तो इसका सही आंसर है हमारा डी, प्रकाश की चाल ध्वनि की चाल से बहुत अधिक होती है, इसलिए बादलों की बिजली की चमक के काफ़ी समय बाद बादलों की आवाज़ सुनाई देती है हमें। पहले बिजली की चमक फिर आवाज़, ठीक है। उसके बाद हमारा नाइनटीन क्वेश्चन होता है। नाइनटीन क्वेश्चन है हमारा, वायु में ध्वनि का वेग है लगभग, वायु में ध्वनि का वेग कितना है? वो है ए 330 मीटर पर सेकंड, बी 220 मीटर पर सेकंड, सी 110 मीटर पर सेकंड या डी 232 मीटर पर सेकंड। तो इसका सही आंसर देंगे आप लोग, वायु में ध्वनि का वेग कितना है? वायु में ध्वनि का वेग है हमारा 330 मीटर पर सेकंड, यानी ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल करेक्ट है। हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन है ट्वेंटी क्वेश्चन, आप लोग इसका आंसर दीजिएगा। किस माध्यम में ध्वनि सबसे तेज चलती है? ए ठोस में, बी द्रव में, सी गैस में या डी वायु में। अभी मैंने आपको बात बताई है कि सबसे तेज ध्वनि जो चलती है वो चलती है ठोस में, फिर द्रव में और फिर गैस में। तो इसका सही आंसर हमारा क्या होगा? सबसे तेज ध्वनि किसमें चलती है? ठोस में। हाँ, ठोस में। तो इसका सही आंसर होगा ए ठोस। ठीक है, आज का हमारा सेशन यहीं खत्म होता है। और इसके अलावा आप लोग अपने क्वेश्चन की प्रैक्टिस करते रहिए। मॉर्निंग टेन थर्टी पे और इवनिंग फाइव फाइव थर्टी पे आपको यूट्यूब पे क्लासेस अवेलेबल रहती हैं, आप लोग उसे ज्वाइन कीजिएगा। और उसके अलावा टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम पे आपको क्विजेस डेली होती हैं, संडे को ऑफ रहता है। उसके अलावा वीक हर वीक में आपकी क्विजेस का नया शेड्यूल डिसाइड होता है, जिससे आपकी प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगी। तो आप जल्दी से जाइए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बस अपनी तैयारी करते रहिए। Thank you.